नमस्कार। इस समय कोविड का पेंडेमिक चल रहा है और बहुत सारे ऐसे रोगी हैं जिनमें कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव है और वो घर में रहकर अपना इलाज कर सकते हैं, यानी होम आइसोलेशन। तो आज हम बात करेंगे होम आइसोलेशन की। होम आइसोलेशन के कौन से व्यक्ति पात्र हैं, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है। तो जिन व्यक्तियों में ऑक्सीजन का सैचुरेशन चौरानवे प्रतिशत या उससे अधिक है, उनकी सांस की दर 24 प्रति मिनट से कम है और जिनको बहुत हल्के लक्षण हैं जैसे गले में खराश, नाक का बहना या बहुत हल्का बुखार है, ऐसे व्यक्ति होम आइसोलेशन के पात्र हैं। साथ में होम आइसोलेशन का मतलब यह नहीं है कि होम आइसोलेशन में रहकर स्वयं इलाज करें। यहाँ मैं जो भी बात कर रहा हूँ वो सरकार के द्वारा दी गई दिशा निर्देश के अनुसार बात कर रहा हूँ। ये केवल एक दिशा निर्देश है, ये कोई घर में रहकर इलाज नहीं करना है। आपको एक चिकित्सक की राय से, चिकित्सक की सलाह से, उसकी निगरानी में जो भी होम आइसोलेशन के दौरान इलाज करना है वो उनको मालूम होना चाहिए। ये बहुत आवश्यक है कि आपका संपर्क एक कुशल चिकित्सक से चौबीसों घंटे होना चाहिए, चाहे टेली कंसल्टेशन के माध्यम से, चाहे वीडियो कंसल्टेशन के माध्यम से। साथ में आपकी देखभाल के लिए चौबीसों घंटे एक व्यक्ति घर में उपस्थित होना चाहिए। यदि आप घर में अकेले रहते हैं तो आप होम आइसोलेशन के पात्र नहीं हैं। आपके घर में एक ऐसा कमरा होना चाहिए जो केवल आपके लिए ही आरक्षित हो। प्रेफरेबल तो ये भी रहेगा कि आपका बाथरूम भी अलग हो, वो कमरा हवादार हो, उसमें क्रॉस वेंटिलेशन यानी कि एक तरफ से हवा आकर दूसरी तरफ निकलने की व्यवस्था हो। ये अगर सारी चीज़ें उपलब्ध हैं तब आप होम आइसोलेशन के पात्र हैं। मान लीजिए कि आपके परिवार में कोई ऐसे बुजुर्ग रह रहे हैं जिनको हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ या कोई ऐसी बीमारी है जिसकी वो लगातार दवा खा रहे हैं, स्टेरॉयड ले रहे हैं, तो उनसे तो आपको दूरी बनानी ही है। साथ में यदि मान लीजिए आप भी इन बीमारियों से ग्रसित हैं जैसे डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, हार्ट की कोई बीमारी या कैंसर की कीमोथेरेपी चल रही है या एचआईवी या कोई ऐसी चीज़ जिसमें आप कॉर्टिकोस्टेरॉयड का प्रयोग कर रहे हैं या आपकी प्रतिरोधक क्षमता कम है, या आपकी उम्र 60 साल से ऊपर है, तो होम आइसोलेशन के लिए बहुत ज़रूरी होगा कि आपका एक परीक्षण कुशल चिकित्सक द्वारा किया जाए और यदि वो अनुमति देते हैं तब आप होम आइसोलेशन के पात्र होंगे। यदि हम इसको दोहरा कर देखें तो यदि आपकी कोरोना की टेस्ट पॉजिटिव है और आप में बहुत ही कम लक्षण हैं, जैसे हल्की गले में खराश, हल्का बुखार या लक्षण नहीं है, आपका ऑक्सीजन का सैचुरेशन चौरानवे प्रतिशत या उससे अधिक है, श्वसन दर आपकी 24 से कम है, यानी कि 24 प्रति मिनट से, आपकी सांस नहीं फूल रही है, तो आप होम आइसोलेशन के पात्र हैं। अब प्रश्न ये आता है कि जब आपको होम आइसोलेशन की अनुमन्यता मिल गई तब आप क्या करें? आपको हमेशा ट्रिपल लेयर सर्जिकल मास्क पहनना है अपने घर में, और आपके कमरे में यदि कोई दूसरा व्यक्ति केयर टेकर आता है तो प्रेफरेबल ये होगा कि आप और आपका केयर टेकर दोनों एन नाइन्टी फाइव मास्क पहने और उचित दूरी बना कर रहें। यानी कि मान लीजिए आपके कमरे में वो खाना देने आते हैं तो ऐसा ना हो कि आपके साथ बिस्तर पर बैठ जाएं, आपके साथ बैठ के बातें करने लगे, आप दोनों के बीच में दूरी कम हो जाए, ये नहीं देखना। तो उचित दूरी बनाना है, मास्क पहनना है, अपनी हैंड हाइजीन पर ध्यान देना है, लगातार अपने हाथों को विश्व स्वास्थ्य संगठन के बताए हुए नियमों के अनुसार धोना है। आपको अपने कमरे की सफाई, क्योंकि आपके तो लक्षण बहुत कम है या तो लक्षण नहीं है, तो आपको अपने कमरे की सफाई स्वयं करनी है। इसके लिए एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन है, हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन या ब्लीचिंग पाउडर सॉल्यूशन, उससे कमरे की फर्श की, दीवार की सफाई करिए। जो आपकी डोर नॉब है या टेबल टॉप है, या मान लीजिए जिसको आप जो सतह बार बार छुई जाती है और वो मेटेलिक है, तो वो सत्तर प्रतिशत अल्कोहल युक्त सैनिटाइज़र से साफ़ रखिए। ये काम रोज़ करना है। हमारे कई वीडियो उपलब्ध हैं, उसमें ये बताया गया है कि ब्लीचिंग पाउडर और हाइपोक्लोराइड घोल को कैसे बनाते हैं और कैसे प्रिजर्व करते हैं। आप लोग चाहें तो उसको देख सकते हैं। इसके साथ ही अब जब आपको खाना दिया जाता है तो आपसे यही अपेक्षा की जाती है कि खाना आप पूरा खा लीजिए, कुछ छोड़िए नहीं। अगर खाना छोड़ दिया है तो उसका निस्तारण प्रॉपर तरीके से करना चाहिए, बाहर नहीं दे देना है। बर्तन स्वयं साफ़ करने हैं, अपना जो बाथरूम है उसको भी स्वयं साफ़ करना है, जो आपके कपड़े हैं उसको भी स्वयं धोना है और धो के सुखा देना है, उसको किसी के साथ मिक्स नहीं करना है। अपनी तौलिया है, अपना रुमाल है, किसी परिवार वाले के साथ नहीं मिक्स करना है। और किसी भी दशा में आपको अपने परिवार के अन्य सदस्यों के साथ बैठ के गपशप नहीं करना है।
चाहे कितना भी मन क्यों ना कर रहा हो, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आपको उन्हें सुरक्षित रखना है। ये जिम्मेदारी आपकी है। अपनी प्रतिरोधक क्षमता बनाए रखने के लिए या बढ़ाने के लिए, क्योंकि कोरोना के दिनों में आपको अपने प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यून पावर की बहुत ज़रूरत होती है। शरीर को प्रॉपरली हाइड्रेट करना है। हाइड्रेट मतलब नियमित रूप से पानी, सूप, जूस, फल का रस, कोई भी स्वस्थ पेय पदार्थ पीना है। इसलिए पीना है कि यदि आपका हाइड्रेशन प्रॉपर नहीं होगा तो आपकी प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाएगी। डाइट के ऊपर विशेष ध्यान देना है। ये देखा गया है कि कोरोना में आपकी बॉडी की मेटाबॉलिज्म इस प्रकार की हो जाती है कि प्रोटीन लॉस ज़्यादा होता है, तो हाई प्रोटीन डाइट लेना है। हाई प्रोटीन डाइट, यदि आप वेजिटेरियन हैं, शाकाहारी हैं, तो पनीर, दूध, दही, दाल, सोयाबीन ये ले सकते हैं। यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप मछली है, चिकन है, अंडा है, इन सब का प्रयोग कर सकते हैं। तो हाई प्रोटीन डाइट लेना है, खूब सारा पानी पीना है और साथ में बैलेंस्ड डाइट, ताज़े फल, सब्जियां, दाल हर प्रकार की। अपने घर वालों से कहेंगे कि हमको भाई दाल, चावल, सब्जी, रोटी सब ऐसी दो, फल दो कि जिसमें हमको पूरा पोषक तत्व मिल जाए। हाइड्रेशन और बैलेंस डाइट के साथ साथ अपनी नींद का ख्याल रखना है, पूरा सात से आठ घंटे सोना है। अपने मानसिक स्वास्थ्य को बहुत अच्छा रखना है। मानसिक स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए ज़रूरी है कि आप हमेशा अपने आप को टेंशन फ्री रखें, कोरोना का भय अपने ऊपर हावी ना होने दें। कुछ ना कुछ किताब पढ़ें, कुछ ना कुछ म्यूज़िक सुनें, मेडिटेशन करें, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें जिससे आपके फेफड़े मजबूत हों। तो ये सब आपको स्वयं करना है, समय आपके पास बहुत है। तो आठ घंटे की नींद के बाद जो सोलह घंटे का समय बचा है उसमें सारी ऐसी गतिविधि करनी है जिससे आपका दिमागी शांति आपको रहे, क्योंकि स्ट्रेस हार्मोन जो दिमाग के पैदा होते हैं मानसिक अशांति से, वो आपकी इम्यून पावर को कम करते हैं। अब प्रश्न आया कि हमको दवाई कौन सी लेनी है। बुखार यदि आपको है तो पैरासीटामॉल के अलावा फ़िलहाल कोई दवा नहीं लेनी है। पैरासीटामॉल यदि आप वयस्क हैं, आपका वज़न 40 किलो से ऊपर है, तो 650 मिलीग्राम मैक्सिमम दिन में चार बार ले सकते हैं। पैरासीटामॉल की मैक्सिमम डोज तीन ग्राम प्रति 24 घंटे होती है वयस्कों के लिए। यदि इसके बावजूद बुखार नहीं उतर रहा है तो डॉक्टर की सलाह से कुछ और एन एस ए I Ds होते हैं, जैसे नेप्रोक्सिन 250 मिलीग्राम सुबह शाम या मेफेनामिक एसिड 500 मिलीग्राम सुबह शाम, इसमें ऐड कर सकते हैं। मगर ये सब करेंगे आप चिकित्सक की सलाह से, अपने मन से नहीं करेंगे।
इसके साथ ही यदि आपकी बुखार या खांसी चार से पाँच दिन तक बढ़ गई है, लगातार चल रही है, तो आप ब्यूडिसोनाइड का रोटाहेलर के द्वारा पाउडर का इन्हेलेशन कर सकते हैं। ये रोटाहेलर का प्रयोग मैंने एक अन्य वीडियो में बताया है कैसे करना है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये ब्यूडिसोनाइड आपको जब लेना है जब चार से पाँच दिन बीत गए और बुखार और खांसी आपकी ठीक नहीं हो रही है। ये 800 मिलीग्राम माइक्रोग्राम, 800 माइक्रोग्राम सुबह शाम। तो दवाइयों के नाम पर केवल इतना लेना है। इसके अतिरिक्त कोई मान लीजिए आपको एलर्जी हो रही है, नाक बह रही है, तो एंटी एलर्जिक दवाई ले सकते हैं, अपने डॉक्टर से पूछिए, वो हो सकता है कि आपको लीवोसेट्रिजीन और मॉन्टेल्यूकास्ट का कॉम्बिनेशन बताएं। जैसा वो बताते हैं वो लीजिए। यूजुअली इससे नींद आती है तो अच्छा होगा कि रात के समय ही लें, सोते समय लें। हमको लगातार गर्म पानी का सेवन करना है, गर्म पानी के गरारा करना है, पानी का भपारा जिसे हम कहते हैं स्टीम इन्हेलेशन, नाक के द्वारा भी और मुंह के द्वारा, वो लेना है। और तीन दिन तक तो आराम कर लिया, उसके बाद थोड़ा-थोड़ा व्यायाम भी करना है। तो इन सब क्रियाओं को करने से हम सुरक्षित रह सकेंगे। साथ ही में हम अपने फेफड़ों की हेल्थ को भी जांच सकते हैं बगैर एक्सरे और बगैर सीटी के। इसका भी हमारा एक वीडियो है, आप लोग देखेंगे। ब्रेथ होल्डिंग टेस्ट या सिक्स मिनट वॉक टेस्ट के ज़रिए आप मालूम कर सकते हैं। यदि इस दौरान हमारी सांस फूल रही हो, श्वसन दर 24 से ऊपर जा रहा हो या ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन चौरानवे प्रतिशत से कम हो रही हो या बुखार ज़्यादा हो रहा हो, खांसी बढ़ जाए, तो हमको तुरंत चिकित्सक से सलाह लेनी है। हो सकता है कि हमको भर्ती की आवश्यकता पड़ जाए। यहाँ पर हमको यह भी समझ लेना है कि हमें क्या नहीं करना है। पहली चीज़ तो सुनी सुनाई बातों पर, दोस्त से पूछकर, व्हाट्सएप पे देखकर, सोशल मीडिया में देखकर सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना, अपने ऊपर स्वयं से दवाइयों का निर्धारण नहीं करना है, डॉक्टर से पूछ के ही दवाई लेना है। ओवर मेडिकेशन नहीं करना है कि मालूम पड़ा कि पैरासीटामॉल के अलावा कोई दूसरी दवाई किसी ने बताई और बिना किसी चिकित्सकीय सलाह के ले लिया तो आपको परेशानी हो जाए। स्टीरॉयड का प्रयोग नहीं करना है बगैर चिकित्सकीय सलाह के। स्टीरॉयड तो आमतौर से जिनके लक्षण नहीं होते या मामूली होते हैं उनको नहीं दिया जाता, लेकिन कभी जब बिस्तर की कमी होती है या थोड़ी सी आपकी ऑक्सीजन की सांद्रता कम होती है तो कुछ चिकित्सक घर में भी रहकर स्टीरॉयड मुंह से लेने की सलाह देते हैं, मगर स्वयं नहीं लेना है। कौन सा लेना है, कब लेना है, लेना है कि नहीं लेना है, ये आपका चिकित्सक तय करेगा। इसके साथ ही पैनिक नहीं होना है। मानसिक स्वास्थ्य को जैसे मैंने बताया ठीक रखना है, डर नहीं पैदा करना अपने मन में।
और हमको तीन महीने जब हम ठीक हो जाएं उसके तीन महीने के बाद कोविड की वैक्सीन लगवानी है। अभी जैसा तीसरी लहर संभावित है, इससे भी बचाव रखना है। जो हमारे अंदर कोरोना का इन्फेक्शन का एंटीबॉडी बन गई है वो हमको आगे के इन्फेक्शन से बचाएंगी, मगर लंबे समय तक हो सकता है ना बचा पाएँ। इसके लिए कोरोना की वैक्सीन जो भी उपलब्ध हो उसको लेना है तीन महीने के बाद, उसके पहले नहीं भागना है। मैंने ये भी देखा है कि कुछ लोग खून को पतला करने वाली दवाइयाँ, एंटीकोआगुलेंट्स, बिना किसी चिकित्सकीय सलाह के लेना शुरू कर देते हैं। ये आपको घर में होम आइसोलेशन के समय नहीं लेना है। जब आप एडमिट होते हैं तब तो आपको दी ही जाती हैं, क्योंकि कोरोना में एक थ्रोम्बोएम्बोलिज्म की भी प्रॉब्लम होती है। लेकिन आपको अपने घर में रहते हुए बिना किसी चिकित्सकीय सलाह के ये दवाइयाँ नहीं लेनी हैं। तो यदि मैं समअप करूं तो आप घर में रह के दवाइयाँ क्या-क्या ले सकते हैं। एक पैरासीटामॉल, एक चिकित्सकीय सलाह से यदि बुखार ना उतर रहा हो तो आपको नेप्रोक्सेन या मेफेनामिक एसिड और ब्यूटिसोनाइड स्प्रे। ज़्यादा बुखार हो तो कोल्ड स्पंजिंग, बस। मुझे पूर्ण विश्वास है कि मेरी इन बातों से आपका थोड़ा सा ज्ञान बढ़ा होगा, थोड़ी सी घबराहट कम हुई होगी, और आप यदि इन्हीं दिशा निर्देशों का पालन करेंगे तो आप निश्चित रूप से ठीक होंगे। ये सोच के आपको घर में रहना है। और ये दिशा निर्देश समय समय पर बदलते रहते हैं। हो सकता है आज से दो महीने के बाद जारी गाइडलाइंस कुछ डिफरेंट हों, तो ये नहीं कि जो इस वीडियो में सुन लिया वो हमेशा यही कायम रहेंगी। हमको ये भी देखना है कि नई नई गाइडलाइंस क्या आ रही हैं, उसका पालन करें। हमारे द्वारा जो इस्तेमाल किए गए मास्क हैं, भोजन हैं, ग्लव्स हैं, उनका नियमित रूप से सही रूप से डिस्पोज़ल करना है। धन्यवाद, और हमें उम्मीद है कि आपको हमारी बात पसंद आई। आपसे अनुरोध है कि आप इस चीज़ को अपने मित्रों में और परिजनों में साझा करिए, जिससे उनको भी लाभ मिल सके।